चैनल कि सभी अब डेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन हेलो दोस्तो बाजार बाइट्स के आज की एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की एपिसोड में बात करेंगे ट्रेडिंग की तीन सबसे बड़ी गलतियों की जो एक ट्रेडर से होती है वैसे तो दोस्तो इस मार्किट के अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हमें सीखने लाइक हैं लेकिन मैंने तीन गलतियां ऐसी निकाली हैं जो कि अगर आपकी ट्रेडिंग में ना हो तो आपकी बाकी गलतियां छोटे मोटे छुप जाती हैं तो उन तीन गलतियों की जो लगभग हर ट्रेडर से होती हैं उसकी बात करेंगे इस वीडियो में तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को आज का वीडियो शुरू करने से पहले एक बार आपको फिर याद करा दूँ 23 और 24 जून को हम आमदाबाद आ रहे हैं अपना Master Trader प्रोग्राम लेकर तो जो भी मेरे आमदाबाद के दोस्त रह गए हैं 9 जून उसकी लास डेट है स्क्रीन के नीचे हमारी वेबसाइट का एडरस आ रहा है उस पर जाकर वो जल्दी से जल्दी अपनी सीट को लॉक करें दोस्तो बहुत ही कम सीटें बची हैं इसलिए जो भी लोग आना चाहते हैं वो समय वेस्ट ना करें और जल्दी जाकर अपनी सीट को लॉक करें तो आज के वीडियो में बात करेंगे उन तीन गलतियों की जो जर्नली हर ट्रेडर से होती हैं चाहे वो कितना ही एक्सपर्ट हो चाहे वो पुराना हो गया हो चाहे अभी आया है मार्किट में सीख रहा है लेकिन ये तीन मिस्टेक लग भग हर ट्रेडर इस मार्किट में कर कहीं ये तीन गलतियां मिल जाएंगे उसमें सबसे पहली जो गलती होती है एक ट्रेडर से वो ट्रेंड के अगेंस्ट में काम करते हैं पता नहीं मुझे समझ नहीं आता मैंने जितने भी लोगों को देखा है जिन लोगों ने इस मार्किट में लॉस खाया है उनमें मैं भी था कभी उनमें एक ये चीज़ आपको हमेशा मिल जाएगी कि वो हमेशा ट्रेंड के उल्टा काम करते हैं मतलब अगर कोई स्टॉक उपर जा रहा है तो वो बेच रहे होंगे उसको कोई स्टॉक नीचे आ रहा है तो खरीद रहे होंगे वो उसको ये एक्चली इतनी छोटी सी बात है कि अगर कोई चीज़ उपर जा रही है तो हमें उसको लेना होता है कोई चीज़ नीचे आ रही है तो उसको बेचना होता है या उसमें से बाहर निकलना होता है लेकिन ये इतना बड़ा साइकलोजिकल पॉइंट है और इस पे जीत पाना दोस्तों बहुत मुश्किल है सिरफ इतनी छोटी सी बात समझना के हावा की दिशा के साथ ही पैसा बनता है सालों लग जाते हैं इस चीज को समझने में के हावा की दिशा के उल्टा पैसा नहीं बनता शुरुआती स्टेज में मेरे साथ भी ऐसा होता था मैं ये सोचता था ये स्टॉक बहुत उपर चला गया इसको बेज देते हैं नीचे आएगा कुछ मुनाफ़ा बन जाएगा ये स्टॉक बहुत नीचे गिर गया है इसको ले लेते हैं थोड़ा उपर जाएगा तो कुछ प्राफिट आएगा लेकिन टाइम के साथ साथ मैंने देखा ऐसा नहीं होता, जो नीचे जा रहा है वो नीचे जाता रहेगा, जो उपर जा रहा है वो उपर जाता रहेगा, दोस्तों छोटे से नियम को समझे सिरफ, अगर आपको पैसा बनाना है, हवा की दिशा के उल्टा आप पैसा नहीं बना सकते एक छोटा सा बच्चा भी जानता है जो काइट उडाने जाता है पूछिए उससे आप सबसे पहले वो क्या देखता है आप जाएंगे आज काइट उडाने सबसे पहले क्या देखेंगे वो जो छोटा बच्चा है उसे देखिए वो क्या करता है वो उस काइट को उडाने से पहले धूल उड़ा के देखता है किस तरफ की हवा चल रही है जिस तरफ की हवा चल रही है पतंग उसी तरफ उड़ाना शुरू कर देता है उसको फरक नहीं पड़ता कि इधर उड़ानी है या इधर उड़ानी है जहां की हवा है उदर ही पतंग उड़ेगी याद और मैं हमेशा बोलता हूँ पतंग आपके उडाने से नहीं उडती है पतंग उडती हैं जहां हवा है आप यह समझिये कि आपकी जो पतंग है उसके उडने के लिए सबसे important जो चीज है actually वो हवा है आपकी जो skill है उडाने की जो art है वो बहुत बाद में काम आती है सिर्फ समालने के उडाने में आपका कोई योगदान नहीं होता उडाने में सारा काम वो हवा करती है आपको सिर्फ उस direction में लेके जाना होता है अपनी kite को वो हवा अपने आप उसको उपर ले जाती है इस मार्किट में भी यही होता है आपको सिर्फ सही जगा पे बैठना है जो चीजें उपर जा रही हैं उनमें आप उस तरफ बैठिये जो चीजें नीचे आ रही हैं उनमें उस तरफ ट्रेड कीजिए मैंने ये देखा है, एक ये गलती, maximum सारे trader करते हैं, और मुझे अब समझ नहीं आता, कि ऐसा क्यों करते हैं, हला कि पहले मैं भी ऐसा करता था, लेकिन मुझे समझ नहीं आता, इतनी चोटी सी बात, सिर्फ इतनी चोटी सी बात समझ नहीं आती है, कि जिस direction में हवा चल रही है उसके उल्टा कभी भी पैसा नहीं बनेगा, कभी भी आपकी काइट नहीं उड़ेगी, तो पहली गलती, जादा तर इस market में हर trader करता है, कि वो trend के उल्टा काम करने की कोशिश करता है, उसको लगता है, ये चीज सस्ती हो गई है, इसको ले लूँ, ये चीज महंगी हो गई है, इसको बेच दूँ, आपकी जितनी गलतियां होती है, आप जाके देखी, अपनी cassette को rewind कीजिए, maximum में आप ये गलती जरूर पाएंगे, दूसरी सबसे बड़ी जो गलती होती है, वो होती है, हम quantity भढ़ा देते हैं, हम लालच में आ जाते हैं, जब भी हमें ऐसा लगता है कोई सौधा हमारी favor में जाना शुरू हो गया, हम उसके अंदर एकदम से हावी होना चाहते हैं, और हम ये सोचते हैं कि आज यारब पती बन जाओं, दोस्तो एक बात मैंने अपने experience से सीखी है, कि कितना भी अच्छा सौधा हो, अगर आपकी quantity, आपकी capital का जो size है, उससे बह में से loss ही खाएंगे, क्योंकि आपकी जो quantity का size है, वो आपकी capital को suit नहीं कर रहा है, क्योंकि stock जो होता है, वो कभी सीधी line में उपर नहीं जाते हैं, वो बीच बीच में नीचे गिरेंगे, उस समय आपकी वो size है quantity का, आपको तकलीव देगा, और आप जो है, वो panic में आके ब जितनी भी गलतियां इस market में होती हैं, उसमें से दूसरी सबसे बड़ी गलती यह है, over trading करना, यानि कि अपनी quantity को बढ़ा देना बिना सोचे समझे, जितना आपका capital है, quantity उतनी रखिये, और जादा leverage मत लीजिए, आपका broker आपको उधार देने को तयार है, 5 गुना, 6 गुना इसका मतलब यह नहीं है, कि वो आपका loss भी सहलेगा, loss आपी को सहना पड़ेगा, तो इसलिए over trading में मत जाईए, अपनी quantity को उतना रखिये, जितना आप संभाल सकते हो, चाहे आप उस सौदे को लेकर कितने भी sure हो, फिर भी quantity बिलकुल मत बढ़ाईए, और तीसरी जो सबसे बड़ी गलती होती है, वो यह होती है कि stop loss को ना मानना, या stop loss बहुत ही tight रखना, छोटा stop loss रखना, यह हिसाब लगाना कि मेरे इतने पैसे जाने चाहिए, यह सबसे बड़ी mistake है, चुलि मैंने अपने इतने सालों के experience में सीखा है, कि stop loss एक तो आपको जरूर रखना है, इसकी संभावना hit होने की कम से कम हो, जादा तर लोगों के अंदर क्या होता है, वो हिसाब लगाते हैं कि 1% का रख लेते हैं, 5 उरुपे का रख लेते हैं, 7 उरुपे का रख लेते हैं, वो stop loss उनका 3-4 बार hit होता है, stop loss लगाना भी एक तरह की 8 है, आपको धीरे धीरे समझ में आएगी, पहली बात तो ये कि stop loss लगाना, इतनी समझ होनी चीए, मैंने कई लोगों को देखा है, वो कहते हैं, हमने stop ले लिया और उसके बाद हम बैठे हैं, वो stop नीची आ गया, मैंने उनसे पुछा, stop loss कोई ऐसा area आपने नहीं सोचा कि मैं यहाँ निकलूं, कह रहे स सर हमने तो सोचा नी, फिर मैं उनसे दूसरा question पूछता हूँ, जिस दिन यह stock लिया था, क्या सोचा था, तो वो बोलते हैं, सर हमने सोचा था, 2-3%, 4% उपर जाएगा, हम काट देंगे, जब आप 4% का profit आने पे बाहर निकल जाओगे, और वो stock नीचे आ गया 10% और आप बै से stock लेने से पहले risk reward का हिसाब लगाईए, कि अगर 5% चाहता हूँ, तो 2% से उपर का loss कभी नहीं दोगा, अगर आपको लगता है आपके stop loss के जो system है उसके हिसाब से, इसका stop loss 2% से जादा है, तो उस सौदे को छोड़ दीजिए, आपको सौदे बहुत मिलेंगे, इस market में opportunity आती रहती है, तो तीसरी सबसे बड़े ये गलती है, stop loss ना लगाना, मालूम उनके काम सुनते ही नहीं है stop loss, हम भी कई लोगों को ये बताते हैं, ये stock ले लो, वो ले लो, वो stock सुन लेते हैं, stop loss उनको सुना ही नहीं देता, हम साथ में बताते हैं कि ये stop loss लगाना है, लोस हम नहीं लेना चाहते इसलिए लोस वाली बाद तो हमारे कान में हिनी आती हमारे पिता जी ने हमें सिखाया हुइ पैसा जुड़ा हुआ है उससे जितना आप का प्रॉफिट का साइस बढ़ेगा झो खराब सौधे उनको आपको साथ साथ निकालना जरूरी है जो आपके अच्छे सौधे हैं उनसे जो आपको आ रहा है प्रॉफिट उसका साइस डे बैडे उपर चला जाए तो आज के वीडियो में दोस्तों हमने बात की तीन सबसे बड़ी गलतियों की गलतियां जैसे मैंने बताया बहुत ह होती हैं लेकिन ये तीन गलतियां आप लिखके रखिए अपने सामने अपनी वाल के ओपर जहां आप ट्रेडिंग करते हैं याद रखिएगा अगर आप ये तीन गलतियों को छोड़ देते हैं इनसे किसी तरह से बाहर आ जाते हैं आपकी छोटी मोटी सारी गलतियां पीछे जाके देखिए उनकी बैगराउंड में कहीं न कहीं आपको इन तीन गलतियों में से कोई न कोई एक जरूर मिल जाए तो आज की वीडियो में इतना ही आने वाले दिनों में इसी तरह के वीडियो आपके लिए और लेकर आते रहेंगे और कुछ मेजर अनॉंस्मेंट लेके आएंगे अगले हफते हम अपने इसी चैनल के उपर हमारे चैनल के साथ में जुड़े रहें वीडियो अच्छा लगा दूसरों के साथ में शेयर कीजिए और हमें कॉमेंट सेक्षन में बताईए कि आप और कौन सी तरह के टॉपिक सुनना चाहते हैं आज के लिए इतना ही बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद नमस्कार